हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो मैं चैनल, मैं अपने चैनल टेंटो टिप्स की थ्रू, अब सभी को दातों और उससे रिलेटिड बातों के बारे में काफी कुछ पर्था होने, तो क्यों ना हम पहले ये जाने की दात होता क्या है, आप लोग कहेंगे ये तो सब जानते की दात होता क्या है, पड़ क्या आप ये जानते की वो किस चीज से बना होता है, और क्यों वो इतना मश्बूत होता है, नहीं जानते ना, तो इनी चीजों के बारो में मैं आज आपको आपको अभ्स वीडियो में बताऊंगी, so let's start! दात Now what is tooth? क्या होता है दात? दात एक hard structure होता है जो calcium से बना होता है यानि कि वो एक hard calcified structure होता है और वो हमारे जब्रो में यानि कि हमारे jaws में होता है हमारा खाना digest करने में मडद करता है अगर dental terms में कहें तो इसा hard calcified structure found in the jaws of our mouth and it is used to digest our food कुछ लोगों को लगता है कि जितना दात मसूडों के उपर है यानि कि जितना हमें बहार से visible हो रहा है उतना ही हमारा actual tooth size होता है नहीं हमारा दात आधा मसूडों के उपर होता है और आधा मसूडों के अंदर अब बात करते हैं कि हमारा दात बना की चीजों से होता है तो हमारा दात बना होता है तीन चीजों से minerals, water and propines अब ये कितने proportions में होता है तो 95% होता है minerals 4% होता है water and 1% protein among minerals इसमें होते है calcium and phosphorus mainly इसमें calcium होता है जिसकी वज़े से हमारा जो tut है वो बहुत hard structure होता है अभी तक अपने ये सोचा कि हम दातों के बारे में क्यों बात कर रहे है उसमें क्या एक छोड़ा सा दात ही तो है कभी ब्रश किया कभी नहीं किया कभी आलस में हम इसमें माउठ वश किया ये कभी सोचा है कली तो किया आज नहीं किया तो क्या है छोड़ा पड़ सो रग लेंगे कल रग लेंगे नहीं जितनी हमारी body health ज़रूरी है उतने ही हमारे tut की help भी ज़रूरी है अगर हमारे tut नहीं होंगे तो हमें दल्य और खिच्वी जैसी चीज़ है खाने पड़ी तो उत्त हमारे खाने को भुच्यू करते हैं या अच्छी से बाइट करते हैं और हम उनकी वज़े से अपना मन पसंदिता खाना खा सकते हैं खाने के अलावा हमारे दाथ हमारे पोलने में help करते हमारे दाथ के जिनकी बारे में डीटेल में अपनी अगली वीडियो में आपसे discuss करूंगी and stay tuned bye bye everyone